Good morning students. तो अगले न्यूमेरिकल के साथ हम आते हैं अपने। हम न्यूमेरिकल नंबर कर रहे हैं 4.17। 4.17 न्यूमेरिकल क्या कहता है? During the nuclear explosion one of the product is SR nineteen with the half life of the 28.1 years. If 1 microgram of SR90 was absorbed in the bones of the newly born baby instead of the calcium, how much of it will remain after the 10 year and 60 years if it is not lost metabolically? तो कहता है कि एक बच्चा जब पैदा हुआ है तो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन की वजह से जो उसके शरीर में हड्डियों की जगह कुछ हमारे पास एस आर नाइनटीन उसके साथ में ऐड हो गया है। अब यहां पर वो एक रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होता है, 1 माइक्रोग्राम उसके अंदर पाया गया है और 28 पॉइंट ईयर उसकी हाफ लाइफ है। तो ये कहता है कि 10 साल का जब वो हो जाएगा तो उसकी हड्डियों में उसकी मात्रा how much will be remain, कितनी बचेगी, और अगर वह 60 साल का हो जाएगा तब कितना बचेगा उसकी हड्डियों में। तो चलो यहां पर हम निकालते हैं। तो हमें जो दिया गया है वो क्या दिया गया है, एस आर नाइनटी की जो हाफ लाइफ दी गई है, मतलब T half, T half first order के अनुसार जाता है, न्यूक्लियर जो रिएक्शन जाती है, तो ये होगा 0.693 बाई के, और जो दे रखा है 28.1 ईयर। यहां से हम के की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो के की वैल्यू यहां पर क्या आएगी, रेट कांस्टेंट, वो होगी 0.693 अपॉन में 28.1 पर ईयर। इसको देखें, इसको इधर ले आए, इसको इधर लेके आए, ये हमने के की वैल्यू निकाल ली है। अब यहां पर ये कहता है टाइमिंग दे रखा है, दो टाइम निकालने हैं। कहता है बस 10 साल का हो तब हमें उसकी मात्रा निकालनी है, और एक उसमें क्या होगा, और एक कहता है अगर वह 60 साल का हो जाएगा तब हमारे पास कंसंट्रेशन क्या रहेगी रिएक्टेंट की उसके शरीर के अंदर। तो हमारे पास इक्वेशन जो है वो है K is equal to K is equal to two point three zero three upon में टी इंटू में लॉग ऑफ ए अपॉन में ए माइनस में एक्स। ये हमारे पास है। यहां पर ए जो दे रखा है इनिशियल कंसंट्रेशन वो है 1 माइक्रोग्राम। 1 माइक्रोग्राम होता है ten raise to power minus six gram के बराबर। ए माइनस एक्स हमने निकालना है, टाइम दे रखा है एक 10 साल में निकालना है, तो चलो टी के टाइम के लिए relation T is equal to T is equal to Two point three zero three upon में K into log of A upon में ए माइनस एक्स, ये उसमें पुट कर देते हैं पहले वाले में। वैल्यूज पुट करूं तो टाइम है दस साल भाई, टेन ईयर, two point three zero three, K की वैल्यू हमने ऊपर बात की है zero point six nine three upon में, अपॉन में हमारे पास है twenty eight point one per years के हिसाब से हमारे पास है। और लॉग ऑफ ए की वैल्यू है दस की पावर माइनस छः और ए माइनस एक्स की वैल्यू हमने निकालनी है, ए माइनस एक्स निकालना है। तो देखें इससे देखें तो मैं इसको वहां पर ले जाता हूं साइड में, तो हमारे पास इक्वेशन हो जाएगी टेन इंटू में zero point six nine three upon में ट्वेंटी एट पॉइंट वन और बटे में आ जाएगा ये हमारे पास टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री। अब यहां से बराबर आएगा हमारे पास में log of ten raise to power minus का सिक्स अपॉन में ए माइनस में एक्स। पहले तो हम क्या करेंगे, इसे कैलकुलेट करेंगे और कैलकुलेट करते हुए इसका एंटी लॉग निकाल लेंगे, और एंटी लॉग निकालेंगे तो हमारे पास में इसके साथ में हमारे पास फिर हम इसकी वैल्यू को सोल्व करेंगे। तो इसको हम बात करें एंटी लॉग ऑफ टेन इंटू में zero point six nine three upon में two point three zero three into में twenty eight point one is equal to ten raise to power minus six A minus X. मुझे क्या निकालना है, ए माइनस एक्स निकालना है। तो यहां पर देखें ए माइनस एक्स इसके बराबर हो जाएगा, ए माइनस एक्स बराबर हो जाएगा, इसको पलट देते हैं यहाँ पर, चलो इसको इधर ले आता हूँ, इसको इधर ले आता हूँ, तो ten raise to power minus six और एंटी लॉग ऑफ किसका एंटी लॉग, टेन इंटू में zero point six nine three upon में two point three zero three into में ट्वेंटी एट पॉइंट वन, इसका एंटी लॉग लेना है, फिर हमारे पास ए माइनस एक्स आ जाएगा। इसे सोल्व करेंगे तो हमारे पास पहले से कैलकुलेट करें और फिर एंटी लॉग निकालें यहाँ पर। इस प्रकार हमारा ये न्यूमेरिकल रहेगा। तो आगे हम बात करते हैं अपने अगले वीडियो के बारे में, सॉरी अगले क्वेश्चन के बारे में। तो यहाँ कहता है कि for a first order reaction, एक और रिएक्शन कैसी है, फर्स्ट ऑर्डर की है, शो that, दिखाइए कि time require 99% completion is a twice time to require the 90% completion. ये दिखाइए कि एक जो रिएक्शन है वो फर्स्ट ऑर्डर की है, अगर वह जितने समय में 90% कंप्लीट होती है 99% कंप्लीट होने में उससे दुगना समय लेती है, ये बताना है हमें। तो यानी हम इसमें देखें तो हमारे पास में के की वैल्यू हमें पता है 2.303 अपॉन में टी इंटू में लॉग ऑफ ए अपॉन में ए माइनस एक्स। जब परसेंटेज की बात कर रहा है तो वहां पर मैं क्या मानूं, ए को 100 मान लेता हूं, ठीक है।
यहां पर टाइमिंग है, टाइम के लिए टाइम्स के रिलेशन है, तो T is equal to two point three zero three by K into में log of ए अपॉन में ए माइनस एक्स, मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं। तो देखें इसने टाइम जब कितना हो 90 और टाइम जब हमारे पास क्या हो 99, तो उस दौरान टी 99 और टी 90 का रिलेशन निकालना है 2। भाई टी 99 है ना, 2 टाइम्स है, किसे टी 90 से, ये निकालना है। तो चलो कैसे सिद्ध करें, तो हमारे पास में हम लेते हैं, हमें डाटा क्या दे रखा है, जब रिएक्शन कितनी परसेंट कंप्लीट हो रही हो, ए माइनस एक्स और ए माइनस में x, this is the x, जब 90% कंप्लीट हो रही हो तब, जैसे कि टी 90 किसके बराबर हो जाएगा 2.303 अपॉन में के इंटू में 100 बटे में ए माइनस एक्स, मतलब रिएक्शन कंप्लीट हो रही है कितनी 90%, मतलब एक्स बन रहा है, तो ए कितना है 100, एक्स कितना बना 90, तब हमारे पास टी नाइन्टी कितना हो जाएगा, टी नाइन्टी हो जाएगा 2.303 अपॉन में के इंटू में log of hundred by ten. इस इक्वेशन को मैं ले सकता हूं टी नाइन्टी बराबर है 2.303 अपॉन में के, देखो ये जीरो से जीरो काट दिया, लॉग टेन, लॉग टेन की वैल्यू होती है 1, तो मैं यहां लिख सकता हूं टी नाइन्टी हमारे पास कितना आया 2.303 अपॉन में के, ये आ गया, क्योंकि लॉग इंटू में 1, लॉग टेन क्या होता है 1 होता है हमारे पास। ये हमारे पास आई टी नाइन्टी की वैल्यू। तो अब हम निकालते हैं टी नाइन्टी नाइन की वैल्यू निकालते हैं, टी नाइन्टी नाइन की वैल्यू क्या रहेगी, तो हमारे पास आई टी नाइन्टी की वैल्यू आई, अ, कितना था हमारे पास 2.303 बाई के, हमारे पास आया 2.303 बाई के, ये टी नाइन्टी आया। अब निकालना है T ninety nine, T ninety nine निकालेंगे तो सेम 2.303 अपॉन में के लॉग ऑफ ए की वैल्यू 100, ए माइनस एक्स, 99% कंप्लीट हो रही है तो 100 माइनस में 99, ये हो गया टी नाइन्टी नाइन। तो यहां देखें तो ये हो जाएगा 2.303 अपॉन में के इंटू में लॉग ऑफ 100 बाई 1, यानी इस इक्वेशन को मैं लिख सकता हूं 2.303 अपॉन में के इंटू में log of ten raise to power 2, और इसे लिखा जा सकता है पावर इधर आ जाएगी तो 2.303 अपॉन में के इंटू में 2 इंटू में लॉग ऑफ 10, लॉग 10 की वैल्यू कितनी होती है 1 होती है, तो मैं इसे लिख सकता हूं 2.303 अपॉन में के इंटू में 2 इंटू में 1। This is the T ninety nine. T ninety nine is equal to 2 into में 2.303 अपॉन में के।
अब देखिए मैं टी नाइन्टी नाइन बटे में टी नाइन्टी में लिखूं तो टी नाइन्टी नाइन की वैल्यू है टू इंटू में two point three zero three upon में के, और टी नाइन्टी की वैल्यू है two point three zero three upon में के। देखिए ऊपर देख सकते हैं ये हमारे पास टी नाइन्टी है और ये मैंने यहाँ वैल्यू पुट कर दी है, कैंसिल आउट हो गया है, आ गया टू। यही तो हमने प्रूफ करना था। तो मतलब किसी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के अंदर जो टाइम निन्यानवे परसेंट कंप्लीट होने में रिएक्शन लेती है, उतना उससे आधा समय नाइन्टी परसेंट कंप्लीट होने में, या नाइन्टी परसेंट कंप्लीट होने में जितना समय लेती है, निन्यानवे परसेंट कंप्लीट होने में उससे दुगना समय लिया जाता है। तो यहां पर अगला हमारे पास इसी प्रकार क्वेश्चन है nineteen, a first order reaction takes forty minute for thirty percent decomposition. तीस परसेंट डिकम्पोज हो रही है, मतलब प्रोडक्ट तीस परसेंट बन रहा है, उसके लिए चालीस मिनट लेती है, उसका हाफ लाइफ निकालें। तो सेम इसी प्रकार हमारे पास ये रहेगा। हमें पता है कि जो हमारे पास के होता है वो होता है two point three zero three upon में टी इंटू में लॉग ऑफ ए अपॉन में ए माइनस एक्स। टाइम दे रखा है फोर्टी मिनट, चालीस मिनट दे रखा है, और ए परसेंटेज में दे रखा है तो सौ हो गया है। रिएक्शन कंप्लीट हो रही है थर्टी परसेंट, तो एक्स है हमारे पास थर्टी, तो ए माइनस एक्स कितना हो गया सौ माइनस में तीस, सत्तर। तो वैल्यू पुट करें यहाँ पर, के आता है हमारे पास में two point three zero three into में two T into log of सौ बटे में सत्तर, जीरो से जीरो काट दिया। अब के बराबर हमारे पास आता है two point three zero three upon में टी इंटू में log of ten by seven. अब यहां से हम के की वैल्यू निकाल लेंगे, two point three zero three, T हमारे पास फोर्टी है, सॉरी टी हमने फोर्टी लेना है, टी फोर्टी लेना है, तो बाई फोर्टी इसको मैं ले सकता हूं लॉग टेन माइनस में लॉग सेवन। यहां से लॉग सेवन की वैल्यू टेबल से देखेंगे तो इसके लिए मैं स्पेशल यहां पर वीडियो बनाऊंगा कि लॉग एंटी लॉग की वैल्यू कैसे देखते हैं। आप टेबल से इसकी वैल्यू देखना और इसकी वैल्यू पुट करते हुए लॉग टेन की वैल्यू हमारे पास होती है two point three zero three by forty into में वन माइनस में लॉग सेवन की वैल्यू हमारे पास यहाँ पुट करेंगे, ये के की वैल्यू आ जाएगी। के की वैल्यू हमने टी हाफ निकालना है, टी हाफ होता है zero point six nine three by K. यहां से जो के की वैल्यू निकालेंगे वो यहां पुट कर देंगे, तो इसमें हमारे पास में इसको कैलकुलेट करेंगे कि हाफ लाइफ कितना आया हमारे पास में। अब ये मिनट में दे रखा है तो हाफ लाइफ मिनट में आएगा, क्योंकि के की वैल्यू पर मिनट यहाँ हमें प्राप्त होगी, या फिर हमें टाइम मिनट में दे रखा है। तो इस प्रकार हमारे पास ये न्यूमेरिकल होगा। तो आज इवनिंग तक मैं इसके लिए जो लॉग की वैल्यू देखते हैं इसके लिए हम वीडियो डालते हैं कि लॉग और एंटी लॉग की वैल्यू हम कैसे देखें टेबल के द्वारा। ओके, आज का हमारा इतना ही वीडियो था।